हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रियांश और आप देख रहे हो Amazing Gardening यूट्यूब चैनल। अक्सर हम सभी लोग अपने घर में गुलाब, गुड़हल, कड़ी पत्ता और नीम के पौधे लगाना पसंद करते हैं, क्योंकि ये पौधे हम सभी को पसंद होते हैं और हम सब की ये ख्वाहिश होती है कि हमारे छोटे से गार्डन में ये पौधे ज़रूर होने चाहिए। लेकिन अक्सर कई बार क्या होता है कि जब हम इन पौधों को लगाते हैं तो ये बार-बार मरने लगते हैं। उसके कई सारे कारण हो सकते हैं। ले तो फिर हम क्या करते हैं, या तो हम अपने पौधे को जब वो मर जाता है, यानी कि जब वो सूख जाता है, उसको निकाल करके फेंक देते हैं और उसकी जगह पे वैसा ही दूसरा पौधा लगा लेते हैं, या फिर हम उस पौधे को आगे ग्रो ही नहीं करते। हम सोचते हैं कि वो पौधा हमसे ग्रो नहीं हो पाएगा तो हम उसको ग्रो नहीं करते। लेकिन अब आज मैं आपके साथ जो ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने बिल्कुल मरे हुए पौधे को भी फिर से दोबारा ज़िंदा कर सकते हो, यानी कि आप उसको सेव कर सकते हो। और ये वीडियो पूरे अपडेट के साथ होने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना अगर चैनल पर आप नए हो तो। तो सबसे पहले आप ये देखिए, मेरे सामने ये एक प्लांट है गुड़हल का, जो कि बिल्कुल सूख चुका है। जैसे कि मैंने आपको दिखाई दिया, इसकी सारी पत्तियां बिल्कुल सूख चुकी हैं। और ये देखिए, मैं आपको इसकी टहनियाँ भी काट करके दिखा रहा हूँ, ये बिल्कुल सूख चुकी हैं। तो अब ये ज़िंदा नहीं हो पाएंगी। तो जब भी आप किसी पेड़ को मतलब बचाने की कोशिश करें तो सबसे पहले आप ये देखें कि उस पेड़ की जो टहनियाँ हैं अब वो अंदर से ग्रीन है या नहीं। कई बार क्या होता है कि हमारा पेड़ जो बाहर से तो ऐसा लगता रहता है कि जैसे वो मर चुका हो, लेकिन अंदर से वो काफ़ी ही अच्छा होता है, यानी कि ग्रीन होता है। तो हम ऐसे पेड़ों को बचा सकते हैं जो अंदर से ग्रीन हो। और ये देखिए, इसकी टहनी पे वाइट वाइट सा जो लगा है ये है मिलीबग, जो वो वाइट वाइट सी मिलीबग होती हैं ये वो हैं। तो उसके कारण से ही ये जो मेरा पौधा है वो सूख चुका है, क्योंकि गुड़हल के पेड़ पे मिलीबग काफ़ी ज़्यादा अटैक करती हैं। तो अगर सही टाइम पे इनकी केयर नहीं करी जाए, सही टाइम पे मिलीबग को ना हटाया जाए, तो हमारा जो गुड़हल का पौधा है उसका ये हाल हो सकता है, यानी कि वो मर वो मर सकता है। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको कैसे बचाना है आपको। तो सबसे पहले आपको अपने पेड़ में ये देखना है कि वो कहाँ से ग्रीन है। तो ये ये देखिए, यहाँ से भी ये बिल्कुल सूख चुका है। तो यहाँ से ये इसमें कभी भी फ्यूचर में न्यू लीव्स नहीं निकल सकती, यानी कि इसकी बिल्कुल लकड़ी बन चुकी है और यहाँ से इसमें फ्यूचर में कभी भी कोई लीव नहीं निकलने वाली। तो आपको अपने प्लांट को ऊपर से नीचे की तरफ कट करते हुए चलना है और जहाँ पे भी आपको ग्रीन पोर्शन दिखे वहाँ पे रुक जाना है।
तो अब यहाँ से मेरे पेड़ में जो ग्रीन पोर्शन है वो आना स्टार्ट हो चुका है, यानी कि यहाँ से जो पेड़ के अंदर की जो स्टेम है वो लकड़ी नहीं बनी है, उसमें थोड़ा सा ग्रीनपन बाकी है। तो यहाँ से नीचे हमें नहीं काटना, बस थोड़ा सा नीचे आप और देखिए, अगर आपको लग रहा है कि वो अभी पूरा तरीके से ग्रीन नहीं आया तो आपको और नीचे नहीं काटना है। तो अब इसके नीचे मैं नहीं काटूंगा क्योंकि यहाँ से जो मेरा पेड़ है वो मुझे लगने लगा है कि बहुत ज़्यादा मतलब ग्रीन है। इससे नीचे अगर मैं काटूंगा तो पेड़ बिल्कुल ख़त्म ही हो जाएगा। तो उसके आसपास की जब आपका ग्रीन पोर्शन आ जाए पेड़ में, उसके आसपास की सारी टहनियाँ काट दीजिए, जैसे कि मैंने काट दी हैं। और अब ये देखिए मैंने सारी टहनियाँ काट दी हैं। और टहनी काटने के बाद एक बार आप और चेक कर लीजिए कि क्या आपका पेड़ वाकई में ग्रीन है नहीं। तो थोड़ा सा किसी चीज़ से अपने जो पेड़ है उस पर स्क्रैच करिए और अगर ऐसे उसकी जो छाल है वो उतर के आ रही है आपके हाथ में और जो उसकी छाल है वो बिल्कुल ग्रीन है, तो यानी कि आपका पेड़ अभी बच सकता है, अभी वो मरा मतलब पूरी तरीके से मरा नहीं है। लेकिन अगर स्क्रैच करने के बाद भी जो छाल है वो आपके हाथ में नहीं आ रही और पेड़ अंदर से बिल्कुल ग्रीन नहीं है, तो यानी कि आपका पेड़ वो मर चुका है, अब आपका पेड़ वो नहीं बच सकता। तो चलिए अब करते हैं इसमें आगे का प्रोसीजर। तो चलिए अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो आता है गुड़ाई। मिट्टी की गुड़ाई वैसे तो आपको अक्सर करते ही रहना चाहिए अपने प्लांट की। अगर आप अपने मिट्टी की गुड़ाई करते रहोगे तो आपके प्लांट जो है वो कभी नहीं मरेगा, यानी कि उसके जो मरने के चांस हैं वो बहुत ही कम हो जाएंगे। क्योंकि अक्सर प्लांट इसलिए मरता है क्योंकि मिट्टी में या तो चींटियाँ हो जाती हैं, क्योंकि जब हम बहुत टाइम तक मिट्टी की गुड़ाई नहीं करते तो उसमें चींटियाँ, कीड़े और ये ऐसे बैक्टीरिया, फंगस जो आपके प्लांट के लिए हार्मफुल होते हैं वो उसमें डेवलप होने लगते हैं। तो आपको अपने प्लांट की मिट्टी गुड़ाई भी अक्सर करते रहना चाहिए। तो चलिए अब हम अपने यहाँ मिट्टी की गुड़ाई कर लेते हैं थोड़ी अच्छे तरीके से। और ये देखिए क्योंकि ये प्लांट काफ़ी बड़ा था तो इसकी रूट्स गमले में पूरी अच्छे तरीके से फैली हुई थी, तो थोड़ी सी मुझे गुड़ाई करने में भी दिक्कत आ रही है। तो अगर आपके प्लांट्स की रूट्स भी इसी तरह मिट्टी में फैली हुई हैं और गुड़ाई करते वक्त वो बीच में आ रही हैं तो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो टूट भी रही हैं तो उनको टूट जाने दीजिए, क्योंकि अब ये प्लांट अपनी नई रूट्स बनाएगा और इनकी जो पुरानी रूट्स हैं वो अगर कुछ रूट टूटती हैं तो इसको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन गुड़ाई आपको प्लांट के किनारे किनारे करनी है, यानी कि बिल्कुल जहाँ पे आपका बीच में प्लांट लगा हुआ है उसके पास गुड़ाई नहीं करनी, क्योंकि उससे जो प्लांट की मेन रूट्स हैं वो भी डिस्टर्ब हो सकती हैं। और गुड़ाई करने के बाद आप जब एक बार आप अच्छे तरीके से गुड़ाई कर लें तो इसमें बस इसको एक शेडी एरिया में रख दीजिए, यानी कि जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो। अगर आप इसको डायरेक्ट सनलाइट में रख दोगे तो आपका पेड़ ये मर जाएगा और उसके बाद कभी भी इसमें न्यू लीव्स नहीं आएंगी। तो आपको इसे एक ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे बिल्कुल भी सूरज की धूप ना आती हो। अगर वहाँ पे सूरज की धूप आएगी तो जो आपका प्लांट है वो डेफिनेटली मर जाएगा। और सूरज जब आप इसको शेडी एरिया में रख दो तो आपको रोज़ इसकी वाटरिंग का भी ध्यान रखना है। अगर आप इसकी वाटरिंग का भी ध्यान नहीं रखोगे तो भी आपका पेड़ मर जाएगा। लेकिन आपको इसमें वाटरिंग की बहुत कम ज़रूरत पड़ेगी।
यानी कि आपको तीन चार दिन में ही इसमें एक बार पानी देना पड़ेगा, क्योंकि अब इस प्लांट में लीफ नहीं है जो कि मॉइस्चर को जल्दी जल्दी ऑब्टेन करेंगी, यानी कि एब्जॉर्ब करेंगी, तो मिट्टी बहुत ही धीरे धीरे ड्राई होगी। तो आपको इसमें ज़्यादा पानी भी नहीं देना, बस थोड़ा थोड़ा सा पानी देना है। तो चलिए अब इसको रख देते हैं शेडी एरिया में और मिलते हैं कुछ टाइम बाद और देखते हैं कि हमको क्या रिजल्ट मिलता है। तो कहीं मत जाइएगा। सो हेलो दोस्तों, अब आज पूरे 20 या 21 दिन हो चुके हैं हमें इस प्रोसीजर को करे हुए और हमारे इस प्लांट को शेडी एरिया में रखे हुए। आप देख सकते हैं मिट्टी में भी बिल्कुल फंगस लग चुकी है। जो ग्रीन ग्रीन से आपको मिट्टी के ऊपर दिख रही है ये फंगस ही है, क्योंकि अब रेनी सीज़न स्टार्ट हो चुका है और वाटरिंग तो मैं इसमें बहुत कम कर रहा हूँ, लेकिन अक्सर डेली ही यहाँ पे जो बारिश है वो हो रही है, तो उसके कारण जो मिट्टी है उसमें भी थोड़ी सी फंगस लग चुकी है। तो चलिए अब हम इसकी गुड़ाई कर देते हैं, उससे जो ये फंगस है सारी ख़त्म हो जाएगी और हमारा जो प्लांट की मिट्टी है वो वो फिर से नॉर्मल हो जाएगी। और आप देख सकते हो जैसा कि मैंने कहा था कि हमारा जो प्लांट है ये अब सेव हो सकता है और ये आपके सामने है रिज़ल्ट 20 या 21 दिन बाद का, वो मैं मेंशन कर दूंगा कि ये कब का रिज़ल्ट है। और ये देखिए कितना अच्छा रिज़ल्ट हमको मिला है। हमारे प्लांट्स में छोटी छोटी सी लीव्स निकलनी स्टार्ट हो चुकी हैं। और अब टाइम आता है अपने प्लांट को फर्टिलाइज़ करने का, यानी कि कोई सा फर्टिलाइज़र इसमें देने का, क्योंकि हमने कोई भी उस वक्त जब हमने पहले प्रोसीजर करा था इस प्लांट में कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं दिया था। तो अब हमारे प्लांट में न्यू लीव्स निकलनी स्टार्ट हो चुकी हैं, तो अब हम इसमें देंगे फर्टिलाइज़र। यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ इसमें गाय के गोबर की खाद, जो कि बिल्कुल डिकम्पोज हो रखी है। आपको भी इसमें या तो आप गाय के गोबर की खाद यूज़ करिए या फिर आप इसमें वर्मी कंपोस्ट यूज़ करिए या फिर लीफ कंपोस्ट, यानी कि आप इसमें कोई सा कंपोस्ट ही यूज़ करिए। आपको अभी इसमें कोई भी इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करना है। इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र यूज़ करने से जो आपका प्लांट है, अभी क्योंकि इसकी ये छोटा है तो आपका जो प्लांट है वो डैमेज हो सकता है फिर से। तो अभी आप इसमें बिल्कुल ही ऑर्गेनिक जो कंपोस्ट है वो यूज़ करिए। और फ्रेंड्स, अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख ही ली है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करिए, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ थोड़ा सा फंजीसाइड पाउडर। फंजीसाइड पाउडर हम इसलिए यूज़ करते हैं अपने प्लांट्स में जिससे कि फंगस ना लगे। तो थोड़ा सा मैं आपको ये भी एक्सप्लेन कर दूं कि फंजीसाइड पाउडर होता क्या है। फंजीसाइड पाउडर फंगस को ख़त्म करने में हेल्प करता है। जैसे कि आपने देखा था शुरू में कि इस प्लांट की जो मिट्टी है उस पर ग्रीन ग्रीन सी फंगस लग चुकी थी, यानी कि ग्रीन ग्रीन सा कुछ आ गया था, उसको ही बोलते हैं हम फंगस। तो अगर वो हमारे प्लांट में ज़्यादा दिनों तक लगी रहे तो उससे हमारे प्लांट्स ख़राब हो सकते हैं। तो फंजीसाइड पाउडर होता है जो उस फंगस को किल कर देता है और आगे उस फंगस को आने से रोक देता है, तो इसलिए हम फंजीसाइड पाउडर यूज़ करते हैं। और फंजीसाइड पाउडर मार्केट में आपको जो अच्छी कंपनियां हैं वो दो तीन हैं, जैसे कि बेवेस्टिन और सैफ। आप इनमें से कोई सा भी फंजीसाइड पाउडर यूज़ कर सकते हैं, कोई भी आपके प्लांट को नुकसान नहीं होगा। लेकिन फंजीसाइड पाउडर आपको बहुत ही थोड़ा यूज़ करना है, जैसे कि मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो मिट्टी में फंजीसाइड पाउडर ख़त्म करने के लिए हम मिट्टी में डालते हैं और प्लांट के ऊपर डालने के लिए, क्योंकि प्लांट के ऊपर हम डायरेक्ट फंजीसाइड पाउडर नहीं डाल सकते, तो इसलिए हम प्लांट के ऊपर स्प्रे करेंगे फंजीसाइड पाउडर का। तो यहाँ पे मैं ये एक एक लीटर की बॉटल ले रहा हूँ और पानी इसमें मैंने लिया है 200 सौ एम एल और 200 सौ एम एल में मैंने आधे की आधा जो चम्मच होती है, यानी कि करीबन एक ग्राम होगा ये, एक ग्राम फंजीसाइड पाउडर मैंने उसमें डाला है अपनी बॉटल में 200 सौ पानी में। और एक लीटर पानी में आप पाँच ग्राम फंजीसाइड पाउडर डाल सकते हो लगभग। और डालने के बाद अच्छी तरीके से उसे मिला के अपने स्प्रे बॉटल में अपने प्लांट के ऊपर स्प्रे कर दीजिए। उससे आपके प्लांट्स के ऊपर भी फंगस नहीं लगेगी, क्योंकि जो फंगस मिट्टी में लगती है वो तो हमें पता लग जाती है पहले ही, लेकिन प्लांट में जो फंगस लगती है वो अंदर से भी कई बार लग जाती है और कई बार बाहर से भी लगती है, तो उसमें जो हमारा प्लांट है वो मर जाएगा और हमें पता भी नहीं लगेगा। तो इसलिए रेनी सीज़न में फंजीसाइड पाउडर का स्प्रे करना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो और आप ऐसी ही बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो एक रेगुलर बेसिस पे देखना चाहते हो तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए अब मिलूंगा मैं बहुत जल्दी किसी नई वीडियो में। और हाँ, एक और बात, जो भी भाई चैनल को सब्सक्राइब करे बिना गया वीडियो को यहाँ तक देखने के बाद, उसको तो डेफिनेटली ही भाई पाप लगेगा, पाप।